Hello friends, welcome to my channel one information. दोस्तों, वॉशरूम का यूज करते हुए अक्सर आप wash basin का प्रयोग तो करते ही होंगे और आपने ये भी नोटिस किया होगा कि wash basin में एक नहीं दो छेद होते हैं। एक छेद वो जिससे पानी नीचे जाता है और एक छेद नल के ठीक नीचे होता है। क्या आपके मन में ये सवाल नहीं उठता है कि wash basin में ये एक्स्ट्रा छेद क्यों दिया होता है? अगर हाँ, तो आइए जानते हैं इस वीडियो में कि wash basin में नल के ठीक नीचे ये एक्स्ट्रा छेद क्यों दिया होता है। दोस्तों, wash basin से जो पानी नीचे ड्रेन होता है वो जगह प्रॉपरली क्लीन नहीं हो पाती है। wash basin भले ही आप ऊपर से दो या तीन दिन में क्लीन कर लें, तो ऐसे में होता क्या है कि कई बार गंदगी की वजह से wash basin का जो पाइप होता है वो जाम होने लग जाता है। इसके अलावा कभी बालों के गुच्छे फंस गए या फिर छोटी मोटी कोई भी चीज धीरे धीरे अगर उसमें फंसती है तो ये कभी भी जाम हो सकता है। और कभी भूले से अगर आपसे wash basin का नल खुला रह जाए और पाइप जाम हो जाए तो wash basin का जो सारा पानी है वो बाथरूम में आ जाएगा, घर में पूरा फैल सकता है। तो wash basin का पाइप जाम होने की वजह से पानी बाथरूम में ना गिरे, कमरों में ना पहुंच जाए, इसके लिए इसमें एक्स्ट्रा छेद दिया होता है ताकि जैसे ही wash basin भरने लगे तो इसीलिए wash basin में एक एक्स्ट्रा छेद दिया होता है, क्योंकि इस छेद का जो आउटलेट होता है वो भी पाइप वाली जगह से कनेक्ट होता है। तो इस तरीके से जब भी पानी भरता है तो इस छेद की मदद से पानी बाहर निकल जाता है और वॉशरूम में या फिर किसी भी जगह पानी एक्स्ट्रा फैलने का डर नहीं होता है। लेकिन दोस्तों, आजकल के जो wash basin आ रहे हैं उनमें इस तरीके के होल आपको कम ही दिखाई देते हैं, क्योंकि इस तरीके के जो होल होते हैं वो अक्सर भरोसेमंद और पुरानी जो कंपनियां होती हैं वो अभी भी बनाती हैं। तो ये जिज्ञासापूर्ण जानकारी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। अगर आपको पसंद आई है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे इस चैनल one information में नए हैं तो subscribe करिएगा। Thanks for watching. फिर मिलूंगी एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिएगा अपना।